Hello friend, welcome to our channel. आज के ट्यूटोरियल में हम लोग देखेंगे जब आप Xampp सर्वर को स्टार्ट करते हैं और MySQL इसमें स्टार्ट करते हैं तो इस टाइप की आपकी error यहाँ पर जनरेट होती है कि error MySQL shutdown unexpectedly. अगर आप क्लिक करेंगे तो एकदम से ये स्टार्ट होता है और तुरंत आपका क्या हो जाता है, क्लोज हो जाता है। तो इसमें डिफरेंट प्रॉब्लम आपकी हो सकती है जिसमें due to block port, missing independencies, import privilege. So ये डिफरेंट टाइप की आपकी error हो सकती है। तो यहाँ पर मैं आपको दो सॉल्यूशन बताऊंगा, उनमें से आप किसी भी एक सॉल्यूशन के थ्रू इसको आपका जो MySQL है वो स्टार्ट हो सकता है। तो बाय डिफ़ॉल्ट मेरे जो सिस्टम में है उसमें पोर्ट की प्रॉब्लम है, क्योंकि मैंने इस MySQL पहले से इंस्टॉल किया हुआ है जो थ्री थ्री जीरो सिक्स पे पहले से काम कर रहा है और यहाँ पर मैं थ्री थ्री जीरो सिक्स पे इसको स्टार्ट कर रहा हूँ तो ये प्रॉब्लम दे रहा है। तो वो चीज़ें हम लोग अभी देखेंगे कि पोर्ट आप कैसे चेंज करेंगे। पहले हम फर्स्ट कंडीशन देखते हैं कि किसी के इसमें पोर्ट की प्रॉब्लम ना हो, दूसरी कोई प्रॉब्लम हो, दूसरी आपके log file and data file की प्रॉब्लम होती है, तो वो हम लोग देखते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, इस सॉल्यूशन करने के लिए, इसके लिए आपको जाना है अपनी सी ड्राइव में, प्रोग्राम फाइल सी ड्राइव में चले जाइए। सी ड्राइव में आप जहाँ पर आपने Xampp को इंस्टॉल किया, देखिए मेरा आ, पहले से प्रोग्राम फाइल के अंदर MySQL इंस्टॉल है, यहाँ भी मेरा MySQL है और अगर मैं Xampp के अंदर देखूँ तो वहाँ भी मेरा MySQL है, तो दोनों का पोर्ट क्लैश कर रहा है मेरा, इसलिए ये प्रॉब्लम दे रहा है मेरे सिस्टम पे। आपके इसमें ये दूसरी कंडीशन दे सकता है, तो उसका सॉल्यूशन आपका ये हो सकता है, यही होगा मेनली। तो आपको Xampp सर्वर पे जाना है, Xampp सर्वर पे आपको MySQL के अंदर जाना है। MySQL के अंदर आपको एक डेटा नाम का folder यहाँ पर मिलेगा। तो सबसे पहले आप इसका एक डुप्लीकेट क्रिएट कर दीजिए, सॉरी इसको आप रीनेम कर दीजिए। रीनेम करके आ, हम लोग इसको लिख लेते हैं ओल्ड डेटा। ओल्ड डेटा आप कर दीजिए। नेक्स्ट आपको यहाँ पर नया folder क्रिएट करना है जिसका नेम आप रखिए डेटा। अब देखिए डेटा जब आप क्रिएट करेंगे तो सबसे पहले आपको बैकअप से कुछ फाइलें यहाँ लेके आने। देखिए ये ओल्ड डेटा के अंदर बहुत सारी फाइलें हैं आपकी, और जो आपने नया डेटा भी क्रिएट किया है क्योंकि एक कनेक्शन प्रोवाइड कराएगा पर यहाँ पर आपका कोई भी फाइल अभी नहीं है। तो सबसे पहले बैकअप, बैकअप की सभी फाइल को आप कॉपी कर लीजिए, यहाँ से सभी को सेलेक्ट करके आप इसे कॉपी कर लीजिए। कॉपी करने के बाद आप सेम जो अभी folder आपने क्रिएट किया है डेटा का, उसके अंदर आप इसे पेस्ट कर दीजिए। सो ये सारी फाइल आपकी आ गई। दूसरा आपको जाना है अपने जो आपने पुराना डेटा, जो आपका मेन डेटा था जिसे ओल्ड डेटा आपने कर दिया है folder, उसके अंदर जाना है। जो आपकी प्री डिफाइन आपने जो डिज़ाइन किए हैं जितने भी डेटाबेस, उनको सभी को सेलेक्ट कर लेना है अपने, इनको कॉपी करेंगे आप। सो, मेरे ये डिफरेंट डेटाबेसेस हैं। MySQL भी आपका बाय डिफ़ॉल्ट होता है database, Java database and ABC, ये मेरे डेटाबेसेस हैं। इन सभी डेटाबेस को मैं यहाँ से कॉपी कर लूँगा।
कॉपी करने के लिए हम लोग के बाद हम MySQL वहीं डेटा के अंदर जाएंगे और इसे आपने यहाँ पेस्ट कर देना है। जो वैल्यू आपके पहले से होगी उसे रिप्लेस कर देना है आपको, रिप्लेस दी फाइल। तो मेरी सारी फाइलें यहाँ पर क्या हो जाएंगी, एग्जीक्यूट हो जाएंगी, मीन्स यहाँ पर आ जाएंगी। नेक्स्ट कंडीशन आपको क्या करना है, फिर से आपको उसी ओल्ड डेटा पे जाना है। ओल्ड डेटा पे आपको एक फाइल मिलेगी, इसमें आपका आई बी डेटा वन, ये फाइल आपकी इंपॉर्टेंट है, इसको आपने कॉपी करना है यहाँ से और इसे भी आपने उस जो नया डेटा अपने folder क्रिएट किया था उसके अंदर आपने पेस्ट करना। पहले से आपकी अवेलेबल है बट इसका साइज आपका ट्वेल्व टू एट एट है। जो नई आपने क्रिएट की है उसका डेटा जो होगा मीन्स उसका फाइल का साइज आपका seven seven eight two four K B है। तो ये फाइल आपने क्रिएट कर दी है, सारी फाइल आपने स्टोर कर दी है डेटा के अंदर। ओल्ड को अब आपने डिलीट करना है तो आप डिलीट कर दीजिए, अदरवाइज वो बना रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद आपको अपने Xampp पे जाना है और इसे स्टार्ट कर देना है। तो जैसे ही आप स्टार्ट करेंगे, अगर आपकी ये प्रॉब्लम होगी तो आपका वो स्टार्ट हो जाएगा। शटडाउन की प्रॉब्लम आपकी ये आएगी तो उस कंडीशन में ये स्टार्ट हो जाएगा। बट मेरे इसमें पोर्ट की प्रॉब्लम है, सो हम पोर्ट को Resolve करते हैं। तो पोर्ट को Resolve करने के लिए आपको क्या करना है, कॉन्फ़िगर फाइल में जाना है। कॉन्फ़िगर फाइल में आपको सर्विस एंड पोर्ट सेटिंग पे आप जाएंगे, इसमें आप MySQL को सिलेक्ट कीजिए और पोर्ट आप चेंज कर दीजिए, यहाँ पर थ्री थ्री जीरो सेवन हम कर देंगे एंड इसे आप सेव कर दीजिए। ये error मैसेज देगा, सेव हो जाएगा आपका, इसे भी आप सेव कर दीजिए। Then आपको अब MySQL की कॉन्फ़िगरेशन बटन पे जाना है। कॉन्फ़िगर में आपको माई I N I पे जाना है, ये आपकी नोटपैड में ओपन हो जाएगी। तो इसमें भी आपको पोर्ट, देखिए यहाँ पर पासवर्ड, your password, यहाँ पर पोर्ट का नेम है, इसको भी आप सेवन कर दीजिए। और थोड़ा सा नीचे आपको आना है, यहाँ पर भी आपको एक पोर्ट मिलेगा, उस पर भी आपने क्या कर देना है, थ्री थ्री जीरो सेवन कर देना है। Then इसके बाद आप इसे सेव कर देंगे। सेव करेंगे तो आप अब जाइए Xampp server पे, स्टार्ट कीजिए इसको। तो अब देखिए मेरा सर्वर जो है थ्री थ्री जीरो सेवन पोर्ट पे स्टार्ट हो चुका है, क्योंकि पहले ये थ्री थ्री जीरो सिक्स पे काम कर रहा था, जो पहले से मैंने एक MySQL पहले से इंस्टॉल किया है उस पोर्ट पे वो वर्क कर रहा है। तो ये आपका MySQL यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगा। बट इसमें भी एक प्रॉब्लम है आपकी, जब आप PHPMyAdmin को स्टार्ट करेंगे तो देखिए आप ब्राउज़र पे अगर आप लोकल होस्ट लिखते हैं और PHPMyAdmin को ओपन करते हैं, सो बाय डिफ़ॉल्ट अगर मैं यहाँ पर लोकल होस्ट, ये कंप्लीट सॉल्यूशन अभी नहीं हुआ है आपका, PHPMyAdmin पे जाएंगे तो आपको इस टाइप से ये error रिप्रेजेंट करेगा। तो ये क्योंकि आपने port change कर लिया है, बाय डिफॉल्ट ये पोर्ट आपका थ्री थ्री जीरो सिक्स को एक्सेस करा है जो इसे मिल नहीं रहा है। तो इसे आप कैसे चेंज करेंगे, तो उसके लिए आपको जाना है सी ड्राइव में। सी ड्राइव में आप चले जाइए, सी ड्राइव में Xampp के अंदर Xampp के अंदर आपका PHPMyAdmin folder है। PHPMyAdmin के अंदर आपके पास configure.inc नाम की एक फाइल है। इसे आप नोटपैड में ओपन कर लीजिए। ओपन विद नोटपैड में आप ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आपको इस फाइल में जहां पर आपका लोकल होस्ट का एड्रेस दिया हुआ है, देखिए यहाँ पर दिया हुआ है सर्विसेज आई होस्ट इज वन, इसके कोलन के बाद कोलन के बाद आप उस इसका पोर्ट दे दीजिए 3307। ये पोर्ट आप यहाँ पर दे देंगे। पोर्ट आप देंगे, उसके बाद आप सेव कर दीजिए। सेव करने के बाद अब आप जाइए अपने ब्राउज़र पे। ब्राउज़र पे सेम फाइल को मैं रिफ्रेश करता हूँ। रिफ्रेश आप करेंगे तो देखिए ये अब आपका पूरा डेटाबेस यहाँ पर शो कर रहा है जो आपके प्रीवियस डेटाबेस थे, और ये अब वर्क कर रहा है 3307 पोर्ट पे। तो ये लोकल होस्ट पे आपका प्रॉपरली वर्क करेगा। तो इस टाइप से आप इसको Resolve कर सकते हैं। Thank you friend.